इस वीडियो में हम लोग क्लास सिक्स सामाजिक विज्ञान का exam model set one solve करने वाला है। इस सामाजिक विज्ञान के exam model set में तीनों किताब से क्वेश्चन रहेगा। आपके पास जो सोशल साइंस का तीनों किताब है, हमारी दुनिया, अतीत से वर्तमान, आर्थिक और सामाजिक जीवन, उन तीनों किताबों से इसमें क्वेश्चन रहेगा। तो मैडम बोल देती हैं कि exam model set पढ़ लेना, इसी में से क्वेश्चन देंगे। Exam model set का किताब आता है स्कूल में बेचने के लिए, अगर आप नहीं खरीदें तो कोई बात नहीं, exam model set तो सॉल्व करा ही रहे हैं, अगर खरीद लिए तो अच्छी बात है। एग्जाम में टोटल मार्क्स रहेगा पचास और क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए दिए जाएंगे समय दो घंटे। तो फर्स्ट में लिखा हुआ है, रिक्त स्थानों की पूर्ति कोष्ठक में दिए गए शब्दों से कीजिए। कोष्ठक यानी क्या, ब्रैकेट। तो ब्रैकेट में जो दो गो शब्द दिए गए हैं इसी से भरना है खाली स्थान में। चार गो क्वेश्चन रहेगा, एक क्वेश्चन सही कीजिएगा तो दो नंबर मिलेगा, तो टोटल नंबर कितने मिलेंगे, आठ। चारों सही कर लीजिएगा तो आठ नंबर मिलेंगे। फर्स्ट क्वेश्चन है, वज्जी संघ की राजधानी डैश थी। तो वज्जी संघ की राजधानी थी वैशाली। तो वैशाली में क्या करना है, टिक नहीं मारना। क्या बोला जाए, रिक्त स्थानों की पूर्ति कोष्ठक में दिए गए शब्दों से कीजिए, तो वैशाली को इसमें भर देंगे। सेकंड क्वेश्चन है, भूमध्य रेखीय वृत्त एवं किसी स्थान के बीच डैश कोण बनता है। अक्षांश, दूसरा ऑप्शन है देशांतर। देखिए भूमध्य रेखीय वृत्त किसको कहते हैं, देखिए भूमि से होता है धरती, मध्य में से होता है बीच में। जो पृथ्वी है उसको एक वृत्त है ना बीचों बीच बांट देती है, बीचों बीच है, इसी को कहते हैं भूमध्य रेखीय वृत्त, और इसको भूमध्य रेखा भी कहते हैं। अगर इसको एक रेखा से दिखाएंगे, ठीक है ना, भूमध्य रेखीय वृत्त को अगर एक रेखा से दिखाएंगे तो इसको कहेंगे भूमध्य रेखा। तो ये देखिए, ये जो वृत्त है और ये जो रेखा है, ये पृथ्वी को दो बराबर भागों में बांट रहे हैं। तो पृथ्वी को गोला कहते हैं, तो गोला को दो भाग में बांट दिया, तो इसको कहेंगे उत्तरी गोलार्ध, इसको कहेंगे दक्षिणी गोलार्ध, क्योंकि ऊपर दिशा होता है उत्तर, नीचे दिशा होता है दक्षिण। कहाँ, मैप में। तो यहाँ बोला जा रहा है भूमध्य रेखीय वृत्त एवं किसी स्थान के बीच डैश कोण बनता है। तो कौन सा कोण बनता है, इस वृत्त के ऊपर नीचे ढेर सारा और भी वृत्त है, तो मान लेते हैं कि दो वृत्त बना लेते हैं, ठीक है। तो केंद्र से ये जो कोण बनेगा उसको कहते हैं अक्षांश कोण, ठीक है। ये वृत्त बना है तो यहाँ से यहाँ तक है ना, ये कोण जो है ना इसको कहेंगे अक्षांश कोण। नीचे ये बनेगा तो देखिए नीचे मान लेते हैं कि दो वृत्त ले लेते हैं, ठीक है, दो वृत्त, दो ही वृत्त क्यों, क्योंकि यहाँ पर जगह नहीं है, ऐसा तो ढेर सारा वृत्त रहेगा। ये जो वृत्त है ना ये सब काल्पनिक वृत्त है, इसका इस्तेमाल इसलिए होता है ताकि हम पृथ्वी को अच्छे से समझ सकें, अच्छे से अध्ययन कर सकें, ये कोई रियल रेखा नहीं है। तो यहाँ देखिए केंद्र से ये जो कोण बन रहा है, ठीक है, इसको कहेंगे क्या, अक्षांश कोण। ऊपर जो बनेगा उसको कहेंगे उत्तरी अक्षांश कोण, नीचे जो बनेगा उसको कहेंगे दक्षिणी अक्षांश कोण, क्योंकि ऊपर दिशा होता है मैप में उत्तर, नीचे दिशा होता है दक्षिण।
जैसे ये फोटो में देख सकते हैं, काफी स्पष्ट रूप से लिखा हुआ है। देखिए ये पंद्रह डिग्री का बन रहा है कोण, तो ये जो बीच का कोण है ना, इसको कहेंगे उत्तरी अक्षांश कोण, क्योंकि ऊपर बन रहा है, ठीक है, वही नीचे बनेगा तो उसको कहेंगे दक्षिणी अक्षांश कोण। तो ये देखिए ये वृत्त है और यहाँ केंद्र से क्या करें, माप रहे हैं, कोण को माप रहे हैं। तो जितने सारे वृत्त है ना, काल्पनिक वृत्त, इसको अक्षांश कहते हैं। तो जितने सारे वृत्त दिखाई पड़े हैं उसको पृथ्वी के केंद्र से मापते हैं। तो ये जो कोणीय दूरी है, यानी दूरी को कोण के रूप में माप रहे हैं, तो इसी को बोलते हैं अक्षांश कोण, ठीक है, अक्षांश कोण। तो यहाँ पर देख सकते हैं, फिर पंद्रह डिग्री, फिर तीस डिग्री है। तो ये देखिए भूमध्य रेखा वृत्त और ये के बीच में है ना, तीस डिग्री का जो कोण बना रहा वृत्त, ठीक है, उसके बीच में जो कोण है उसको कहते हैं उत्तरी अक्षांश कोण, क्योंकि ऊपर बन रहा है, वही नीचे बनेगा कोण तो उसको कहेंगे दक्षिणी अक्षांश कोण। तो देखिए यहाँ पर क्या कर रहे हैं, भूमध्य रेखीय वृत्त और किसी स्थान के बीच के कोण को कहते हैं अक्षांश, ठीक है, अक्षांश कोण कहते हैं। तो अगर आपसे अक्षांश का परिभाषा पूछे तो लिखेंगे भूमध्य रेखा से किसी भी स्थान की उत्तरी और दक्षिणी ध्रुव की ओर कोणीय दूरी को अक्षांश कहते हैं। जैसे बीच वाला जो है ना भूमध्य रेखा, जिसको भूमध्य रेखीय वृत्त भी कहते हैं, एक गोल के रूप में रहता है, इसको भूमध्य रेखीय वृत्त कहते हैं। तो ये किस डिग्री पे है, जीरो डिग्री पे है, इसलिए इसको जीरो डिग्री का अक्षांश रेखा कहते हैं, क्योंकि ये भूमध्य रेखा के साथ जीरो डिग्री का कोण बनाएगा, ये ऑलरेडी भूमध्य रेखा है, तो कोई भी रेखा अपने से कितना कोण बनाएगा, जीरो डिग्री का कोण बनाएगा। थर्ड क्वेश्चन है, नियम एवं कानून बनाने का कार्य डैश करती है। तो नियम एवं कानून बनाने का कार्य व्यवस्थापिका करती है। फोर्थ क्वेश्चन है, महात्मा बुद्ध ने अपना पहला उपदेश डैश में दिया, तो कहाँ दिया, सारनाथ में दिया, ये यूपी में है, यूपी के वाराणसी में। तो महात्मा बुद्ध को जब ज्ञान प्राप्त हुआ ना, तो उसके बाद अपना पहला उपदेश सारनाथ में दिए थे और बोध गया में उनको पीपल के पेड़ के नीचे ज्ञान की प्राप्ति हुआ था। दूसरा में बोला जा रहा सही विकल्प के सामने सही का चिन्ह अंकित कीजिए, तो इसमें भी चार सवाल रहेगा और एक सवाल सही करने पर दो नंबर मिलेंगे और चारों सवाल सही कीजिएगा तो आठ नंबर। पहला क्वेश्चन है, प्रारंभिक औजार अधिकांशतः किस चीज के बने होते थे? प्रारंभिक औजार मतलब क्या, जब शुरू में जब औजार बना था तब आदि मानव के समय, तो अधिकतर औजार है ना वो बना हुआ था पत्थर का। कर्क रेखा है, तो अभी आपको जो उत्तरी अक्षांश बताया ना, उत्तरी अक्षांश, ठीक है, तो ये था भूमध्य रेखीय वृत्त। तो इसके ऊपर है ना एक और वृत्त है साढ़े तेईस डिग्री पे, इसको कहते हैं कर्क रेखा, ठीक है। जब किताब पढ़ाएंगे तो आपको बताएंगे कर्क रेखा भारत के किन किन राज्यों से गुजरती है, ये सब पूछता है क्वेश्चन। तो भूमध्य रेखा के ऊपर है तो ये उत्तर हो गया, नीचे है तो दक्षिण हो गया, तो ऊपर बनेगा उत्तरी अक्षांश, नीचे बनेगा दक्षिणी अक्षांश। और वही साढ़े तेईस डिग्री नीचे रहेगा ना, नीचे यानी दक्षिण में, इसको कहते हैं मकर रेखा। तो यहाँ पर क्या पूछ रहा है, कर्क रेखा पूछ रहा है, तो क्या हो जाएगा साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी अक्षांश।
तो अक्षांश उसी को बोलते हैं कि भूमध्य रेखीय वृत्त है ना, इसको बीचों बीच बांटता है पृथ्वी को। ऊपर जितने सारे वृत्त बनाए गए हैं ना, उसके कोणीय दूरी को कहते हैं अक्षांश। तो कोण कहाँ से मापते हैं? भूमध्य रेखा के बीच में ना, यानी पृथ्वी के बीच से इसके कोण के बीच में मापते हैं, ठीक है। तो ये कोण हो गया उत्तरी अक्षांश का कोण। फिर ये वृत्त को मापना है तो यहीं से मापेंगे, तो ये कोण हो गया उत्तरी अक्षांश का कोण, ठीक है। तो कर्क रेखा है ना, कर्क रेखा ये कोण बनाता है कितना, साढ़े तेईस डिग्री। तो ऊपर बना रहा है तो हो गया उत्तरी अक्षांश कोण। तो कर्क रेखा का कोण कितना होता है, साढ़े तेईस डिग्री। तो यहाँ पर कोण कहाँ से माप रहे हैं, इसको रेखा के रूप में पहले दिखा देते हैं। तो ये मान लेते हैं भूमध्य रेखा है, ठीक है ना, भूमध्य रेखा पृथ्वी के बीचों बीच दो बराबर भागों में बांटती है। तो ये मान लेते हैं क्या, ये कर्क रेखा है, ठीक है। तो ये जो ना कोण जो बन रहा है ना, ये कोणीय दूरी, तो इसी को कहते हैं कर्क रेखा, जितना कोण बना रहा है। ऊपर बना रहा है तो उत्तरी अक्षांश। मान लेते हैं एक और रेखा ले लेते हैं, तो ये कोण जितना बनाएगा, ठीक है, इसको भी कहेंगे क्या, उत्तरी अक्षांश का कोण। इसी तरह आगे भी पढ़ेंगे, ऊपर क्या है उत्तरी ध्रुव, नीचे है दक्षिणी ध्रुव। तो उत्तरी ध्रुव और दक्षिणी ध्रुव को ना मिलाया गया है, ठीक है, ढेर सारे वृत्त के सहारे, तो इसको कहते हैं दिशांतर, ठीक है। आगे आएगा, इस तरह जो सर्कल बनाया हुआ है, वृत्त बनाया हुआ है, उसको बोलेंगे अक्षांश। और ऊपर से नीचे है ना मिलाया गया है ना, उत्तरी ध्रुव और दक्षिण ध्रुव को मिलाया गया तो इसको कहते हैं दिशांतर, दिशांतर रेखाएं। थर्ड क्वेश्चन है, महाजनपदों का विवरण प्राप्त होता है। तो महाजनपदों का विवरण प्राप्त होता है ऋग्वेद में। ठीक है, वेद क्या होता है, चार होता है, ऋग्वेद, सामवेद, यजुर्वेद और अथर्ववेद। आप ये याद रखिएगा वेद कितने प्रकार का होते हैं। फोर है, लोकतांत्रिक सरकार किन सिद्धांतों पर कार्य करती है? तो ऑप्शन है लोगों की भागीदारी, समस्याओं का समाधान, समानता एवं न्याय। फोर्थ है उपर्युक्त सभी। तो क्या हो जाएगा, उपर्युक्त सभी हो जाएगा, क्योंकि जो लोकतंत्र में सरकार है ना वो कंट्रोल में रहती है, क्योंकि आम जनता को वोट देती है उसके पक्ष में। तो पाँच साल पे वोट होता है। तो गांव में क्या होता है, पंचायती राज में मुखिया होता है, पंच होता है, सरपंच होता है, और भी ढेर सारे होते हैं। जब किताब पढ़ेंगे तो डिस्कस करेंगे। तो ये सब क्या है, लोगों के द्वारा ही चुना जाता है, तो लोग वोट देते हैं उसके पक्ष में। तो इसमें क्या है, लोकतंत्र में पार्टिसिपेट करते हैं। जैसे राजतंत्र हो गया तो राजा के बेटा ही शासन करता है, राजगद्दी में बैठता है, चाहे लोग चाहे चाहे नहीं चाहे, उससे कोई मतलब नहीं है। जैसे सैनिक शासन में क्या है, सेना शासन करता है, तो लोग चाहेंगे भी कि ये सेना वाला शासन करे या फिर वो करे, उससे कोई मतलब नहीं है, वो जो चाहेंगे वो करेंगे। तो उसमें लोगों की भागीदारी नहीं रहता। लेकिन जो लोकतंत्र की सरकार है, जो वोट के द्वारा जो नेता लोग चुने जाते हैं, ठीक है, तो इसमें क्या लोगों की भागीदारी है।
वो जिसको चाहेंगे उसी को वोट देंगे। जो लोकतंत्र में सरकार बनता है ना, लोगों के प्रति जिम्मेदार होता है, ठीक है ना, तो लोगों की समस्याओं का समाधान करता है। उसके बाद लोकतंत्र है ना, ये संविधान के अनुसार चलता है। संविधान में नियम कानून लिखे हुए हैं कि मुख्यमंत्री का चुनाव कैसे होगा, अगर कोई प्रधानमंत्री उसका चुनाव कैसे होगा, राष्ट्रपति का कैसे होगा, और कोई कुछ क्राइम कर दिया है तो उसको कौन कौन सा सजा मिलेगा। तो इसमें अपने मन के अनुसार नहीं होता है, संविधान में जो लिखा हुआ उसी के अनुसार होता है और नए नए कानून आते रहते हैं तो संविधान के नियमों में बदलाव होता रहता है। तो लोकतंत्र में गरीब अमीर सबके लिए नियम कानून सेम ही है। तो तीनों हो जाएगा, तो तीनों के लिए क्या हो जाएगा, उपर्युक्त सभी। थ्री ए सही मिलान कीजिए, तो इसमें भी मार्किंग सिस्टम सेम ही है। चार गो रहेगा क्वेश्चन और आठ नंबर का एक सही कीजिएगा तो दो नंबर मिलेगा। पहला है महाजनपद, तो मगध है ना, एक महाजनपद होता था और एक बहुत बड़ा महाजनपद था मगध। जल मंदिर कहाँ, पावापुरी, ये नालंदा में है। एशिया क्या है, महादेश है। और ग्लोब क्या है, पृथ्वी का मॉडल है, मॉडल। फोर्थ में बोला जा रहा है सभी प्रश्नों के उत्तर दो से तीन वाक्यों में दीजिए, दो से तीन वाक्यों में। तो देखेंगे कि फुल स्टॉप कितना बार रहेगा, दो बार आ सकता है और मैक्सिमम तीन बार। तो इसमें चार क्वेश्चन रहेगा, एक क्वेश्चन सही करने पर चार नंबर मिलेंगे और चारों सही कीजिएगा तो सोलह नंबर। पहला सवाल है, देशांतर रेखा किसे कहते हैं? अंतर अक्षांश रेखा किसे कहते हैं वो पढ़ लिए हैं, अब पढ़ेंगे देशांतर रेखा किसे कहते हैं। तो आपको कुछ समय पहले बताया था कि ये पृथ्वी है, ये उत्तरी ध्रुव है, ये दक्षिणी ध्रुव है। तो उत्तरी ध्रुव और दक्षिणी ध्रुव को मिलाने वाले हैं ढेर सारी रेखाएं खींची गई, ढेर सारी रेखाएं। तो इन सारी रेखाओं को देशांतर रेखाएं कहते हैं, ठीक है, जो उत्तरी ध्रुव और दक्षिणी ध्रुव को मिलाती है। ये सब काल्पनिक रेखा है, काल्पनिक, एक वास्तव में बनाया हुआ नहीं है पृथ्वी पर। अक्षांश रेखा और देशांतर रेखा ना हम सब अपने मन से बनाए, ठीक है। वैज्ञानिक लोग जो है वो इसलिए बनाया है ताकि पृथ्वी का अध्ययन अच्छे से किया जा सके, क्योंकि पृथ्वी तो छोटा तो है नहीं कि आसानी से अध्ययन कर लेंगे। जैसे तस्वीर में देख सकते हैं देशांतर रेखा काफी अच्छे से दिखाया हुआ है। तो परिभाषा पूछेगा तो लिखेंगे, पृथ्वी के उत्तरी ध्रुव एवं दक्षिणी ध्रुव को जोड़ते हुए काल्पनिक रेखाएं खींची गई हैं। ये वास्तव में पृथ्वी पर ऐसा नहीं है। ये सभी लंबवत रेखाएं देशांतर रेखाएं कहलाती हैं। देशांतर रेखा का काम क्या है? किसी भी स्थान की सही स्थिति और समय का पता लगाने के लिए ना इन रेखाओं का सहारा लिया जाता है, ठीक है। मान लेते हैं पृथ्वी है, ठीक है, इस तरह से ढेर सारे क्या है, ढेर सारे देशांतर रेखाएं हैं जो उत्तरी ध्रुव और दक्षिणी ध्रुव को मिला रहे हैं। तो समय का पता लगा देता है। तो समय का पता लगाने के लिए ना देशांतर रेखा का इस्तेमाल किया जाता है। जैसे कि आपको पता है कि मैप में इधर होता है ईस्ट, इधर होता है वेस्ट, ठीक है, ऊपर होता है नॉर्थ और नीचे होता है साउथ। तो नॉर्थ साउथ से तो अभी मतलब है नहीं, ईस्ट वेस्ट से मतलब है। तो सूरज उगता है किधर? सूरज उगता है ईस्ट से, तो पहला किरण क्या है, ईस्ट की ओर पड़ता है, पूरब की ओर।
तो इधर सबसे पहले पड़ेगा तो इधर क्या होगा, दिन सबसे पहले होगा, सुबह जल्दी होगा, ठीक है। धीरे धीरे सूरज का प्रकाश आगे बढ़ेगा तब दिन आगे बढ़ता जाएगा, तो समय में क्या होगा, अंतर होगा। पूरी पृथ्वी पर तो समय एक जैसा रहेगा नहीं। तो सुबह सबसे पहले किधर होगा, इधर होगा, ठीक है, इस भाग में होगा, उसके बाद फिर इस भाग में, उसके बाद अंत में यहाँ पर सूरज का प्रकाश पड़ेगा, ठीक ना, पश्चिम में जो है किनारे। टू है, सरकार के कितने स्तर हैं, नाम लिखिए। तो सरकार है ना तीन स्तर पर काम करता है। तो लिखेंगे सरकार के तीन स्तर हैं, पहला केंद्र सरकार, दूसरा राज्य सरकार, तीसरा स्थानीय सरकार। तो केंद्र सरकार नियम कानून बनाएगी और शासन करती है पूरे देश के लोगों पे, ठीक है, चाहे कितने भी राज्य हो, चाहे कितने केंद्र शासित प्रदेश हो, सबके लिए नियम कानून बनाती है केंद्र सरकार। उसके बाद राज्य का अपना सरकार होता है, ठीक है, सभी राज्यों का अपना सरकार होता है, तो उसको कहते हैं राज्य सरकार। क्योंकि केंद्र सरकार है ना पूरे देश को संभाल नहीं सकती है, क्योंकि देश क्या बहुत बड़ा है, तो संभालने के लिए जरूरत पड़ता है राज्य सरकार का। तो राज्य सरकार भी ठीक ना पूरे राज्य पर ठीक से शासन नहीं कर सकती है, नियम कानून का पालन लोगों से अच्छे से नहीं करवा सकती है। इसलिए सबसे निचले स्तर पर ना पंचायती राज होते हैं, ठीक है, गांव में होते हैं। अगर छोटा गांव है तो तीन चार गांवों को मिलाकर एक पंचायती राज रहता है, तो उसको कहते हैं स्थानीय सरकार। स्थानीय सरकार इसलिए कहते हैं कि उसमें जो पंच, सरपंच, मुखिया, ठीक है, ये सब जो चुने जाते हैं ना, तो उसी गांव के होते हैं, अपने ही लोग होते हैं, तो पंचायती राज को स्थानीय सरकार कहते हैं। थर्ड क्वेश्चन है, पशुपालन से मानव को क्या क्या लाभ हुआ? तो ये क्वेश्चन आदि मानव के समय का पूछ रहा है। तो आदि मानव है ना, शुरू में उन पशुओं को पालतू बनाया था जो अहिंसक हो, जो उस पर हिंसा ना कर सके। जैसे शेर बाघ को बनाएगा तो पालतू तो क्या वो किसी न किसी उस समय उसको खा ही लेगा, इसलिए वो कुत्ता, भेड़, बकरी, गाय, भैंस, ठीक है, ये सबको पालतू बनाया। जब बरसात होगा तो पानी बहुत भर जाता है, तो उसमें भोजन की कमी हो जाता है। उसके बाद जब बहुत ज़्यादा गर्मी पड़ता है, जैसे हम सबके यहाँ जून के महीने में बहुत गर्मी पड़ता है, तो घास पात बहुत सब सूख जाते हैं, जिसके कारण भोजन का कमी हो जाता है। तो पालतू जानवर को जो पाले हुए रहते थे ना, तो वो क्या जिंदा मांस थे, ठीक है ना, जीवित मांस, ठीक, जब चाहते थे जो जीव को मार देते थे, ठीक है, कुत्ता, भेड़, बकरी, ठीक है, गाय, भैंस, ये सब जो है पालतू पशु, उसको जब मन चाहे मार दिए हैं और उसको खा लेते थे। इस प्रकार से उन्हें जीवित मांस कभी भी मिल सकता था, ठीक है, कभी भी। पशुओं से दूध भी मिलता था। बैल भैंस जैसे जो ताकतवर पशु है ना, उसका इस्तेमाल वो खेत जोतने में करते थे, ठीक है। उसके बाद शिकार खोजने में भी करते थे, भोजन ढूंढने में। तो शिकार खोजने में जानवरों का कैसे इस्तेमाल करते थे, तो जैसे मैं एग्जांपल में, जैसे वो कुत्तों को ले जाते थे, ठीक ना, जब वो शिकार पर जाते थे तो कुत्तों को ले जाते थे, तो कुत्ता तो सूंघने की क्षमता बहुत ज़्यादा तेज होता है और देखने की क्षमता बहुत ज़्यादा तेज होता है आदमी की तुलना में, तो दूर से ही शिकार को देख लेता था।
जैसे उदाहरण के रूप में लेते हैं, पेड़ पे बहुत ऊंचाई पर मान लेते हैं बंदर बैठा हुआ तो कुत्ता देख लिया और भौंकने लगा। तो ऊपर जब देखता था तो उसको पता चल जाता था कि ऊपर बंदर है तो उसको वो तीर से मार देता था, तीर, भाला, ये सबसे। इस प्रकार से जो पालतू पशु है ना, उसको शिकार खोजने में मदद करते थे। उसके बाद भोजन ढूँढने में भी मदद करते थे। भोजन ढूँढने का मतलब यहाँ पर क्या है ना, जैसे फल हो गया, कंदमूल हो गया, ये सब। तो जो पालतू पशु होते हैं, जो शाकाहारी, जैसे गाय, भैंस, बकरी, भेड़, ये सब ये सबको वो छोड़ देते थे। तो अपना भोजन है ना इधर उधर वो ढूंढ लेते थे। तो आदि मानव को पता चल जाता था कि उधर वो जो खा रहे हैं तो क्या कोई ना कोई भोजन ही होगा। इस तरह से पालतू जानवर उसका मदद करते थे भोजन ढूँढने में। उसके बाद एक जगह से दूसरी जगह जाने में, जैसे गाय, भैंस है तो इस पर बैठ जाते थे, ठीक, और एक जगह से दूसरी जगह जाने में मदद हो जाता था। तो एक वाहन के रूप में भी जानवर का इस्तेमाल करते थे और वस्तुओं को ढोने में भी, एक जगह से दूसरी जगह ले जाने में भी उनको मदद मिलता था जानवरों से। तो क्वेश्चन पूछ रहा था कि पशुपालन से मानव को क्या क्या लाभ हुआ? तो उत्तर लिखेंगे, पालतू जानवरों के मांस, दूध आदि का प्रयोग खास सामग्री खास सामग्री यानी खाने योग्य जो होता है सामग्री, वस्तु, उसको बोलते हैं खास सामग्री। तो खास सामग्री के रूप में होने लगा, ठीक है, उनको जीवित मांस मिलने लगा तो जब चाहते थे तो उसको मार देते थे और खा लेते थे, और दूध तो मिलते ही था। बैल, भैंस जैसे ताकतवर पशुओं का उपयोग खेत जोतने में किया जाने लगा। शिकार खोजने, भोजन ढूँढने, एक जगह से दूसरी जगह जाने में और वस्तुओं को ले जाने में उनसे मदद मिलता था। तो आंसर बोला था दो से तीन वाक्यों में दीजिए। तो देखिए फुल स्टॉप कितना है, जिसको हिंदी में बोलते हैं पूर्ण विराम, कितना है? तीन गो है, यानी ये तीन वाक्य है। फोर है, ग्रहों की संख्या कितनी है, नाम लिखिए। तो देखिए ग्रहों की संख्या आठ है, पहले नौ गो था। नौवें नंबर पर था प्लूटो। प्लूटो को बौना ग्रह कहते हैं, ठीक है, प्लूटो को ग्रह नहीं माना जाता, उसको बौना ग्रह कहते हैं। क्यों नहीं ग्रह माना जाता है? जैसे मान लीजिए कि ये सूरज है, ठीक है, इसके चारों ओर सभी ग्रह चक्कर लगा रहे हैं, तो मान लेते हैं कि नौवें स्थान पे क्या है, नौवें स्थान पर प्लूटो है। तो ये जो प्लूटो है ना, एक विशेष कक्षा में चक्कर नहीं लगाता था, ये सबको बोलते हैं कक्षा। जो सूरज के चारों ओर सभी ग्रह एक विशेष पथ पर चक्कर लगा रहे हैं, उसको बोलते हैं कक्षा। लेकिन जो प्लूटो ग्रह था वो क्या, वो अपना रास्ता ना कभी कभी बदल लेता था, कभी इधर जाएगा कभी इधर जाएगा, एक विशेष पथ पर चक्कर नहीं लगाता था। ये जो विशेष पथ है वही पे हर साल चक्कर लगाएगा ना, उसी को कहेंगे ग्रह। लेकिन ये अपना कभी कभी रास्ता बदल लेता था, इसलिए सभी वैज्ञानिक एक सम्मेलन किए और इसको ग्रहों की श्रेणी से हटा दिए। प्लूटो जहाँ है वही है, लेकिन अब इसको ग्रह नहीं माना जाता है।
क्योंकि ग्रह का परिभाषा यह है कि वो जो आकाशीय पिंड जो सूरज के चारों ओर एक विशेष पथ पर, जिसको कक्षा कहते हैं, उस पर चक्कर लगाना चाहिए। तो हर साल एक ही कक्षा में चक्कर लगाना चाहिए, रास्ता नहीं बदलेगा, तो उसी को कहेंगे ग्रह। लेकिन प्लूटो हल्का फुल्का इधर उधर रास्ता बदल लेता था, इसलिए अब उसको ग्रहों के श्रेणी से बाहर निकाल दिया गया है। तो ग्रहों की संख्या कितना है? आठ है। नाम क्या है? बुध, शुक्र, पृथ्वी, मंगल, बृहस्पति, शनि, अरुण और वरुण। तो सूरज के सबसे नजदीक होता है बुध और सबसे दूर में होता है वरुण। फाइव में बोला जा रहा है किसी एक प्रश्न का अधिकतम पचास शब्दों में उत्तर दीजिए। पचास, इसमें बोला अधिकतम पचास शब्दों में दीजिए, तो इसका मतलब ये थोड़ी है कि दस शब्दों में दे देना, ठीक है, नहीं ऐसा नहीं है, तो कम से कम तीस से ज़्यादा रहना चाहिए तो ज़्यादा अच्छा लगेगा, क्योंकि ये दस नंबर का है, क्योंकि ये दस नंबर का है तो ज़्यादा बड़ा तो होना ही चाहिए। और यहाँ पर बड़ा एक प्रश्न का उत्तर देना है, तो दो प्रश्न आपको दिए जाएंगे, दोनों में से जो आपको आसान लगेगा वो बनाइएगा। पहला क्वेश्चन है, महात्मा बुद्ध द्वारा बताए चार प्रमुख सिद्धांत आर्य सत्य को लिखिए। तो चार सिद्धांत बताए थे, है ना, दुख को खत्म करने का, उसको कहते हैं आर्य सत्य, तो वही लिखना है। और दूसरा है वायुमंडल किसे कहते हैं, वायुमंडल के विभिन्न परतों का नाम लिखिए। तो पहला क्वेश्चन पूछ रहा था महात्मा बुद्ध द्वारा बताए गए चार प्रमुख सिद्धांत जिसको आर्य सत्य कहते हैं उसको लिखना है। तो देखिए अब लिखेंगे महात्मा बुद्ध द्वारा बताए चार प्रमुख सिद्धांत आर्य सत्य हैं, तो यहाँ से यहाँ तक लिख दिए और है लिख दिए। तो क है दुख, पहला दुख के बारे में बताएं, फिर समुदय, फिर निरोध, फिर मार्ग। तो महात्मा बुद्ध बोले ना कि संसार में दुख है, ठीक है, सुख है तो दुख भी है। फिर आगे बोलते हैं दुख है तो दुख का कारण भी है, ठीक है, दुख का कोई ना कोई कारण होगा। फिर बोलते हैं ना कारण तो है लेकिन इसका सॉल्यूशन भी है, तो दुख के निवारण है, ठीक है, ये तीसरा सिद्धांत हो गया। तो महात्मा बुद्ध का कहना था अगर कहीं कोई समस्या है तो वहीं पर उसका समाधान भी है। तो बोलते हैं दुख है तो दुख का कारण भी है और दुख का सॉल्यूशन भी है। उसके बाद बताते हैं कि दुख का निवारण है तो कौन-कौन से उपाय हैं। तो निवारण के लिए यानी उसके सॉल्यूशन के लिए अष्टांगिक मार्ग है। अष्टमी से होता है आठ, तो महात्मा बुद्ध दुख को जीवन से खत्म करने के लिए आठ मार्ग बताए हैं, उसी मार्ग को कहते हैं अष्टांगिक मार्ग। तो ये चार सिद्धांत था। तो ये दोनों प्रश्न में से किसी एक को ही बनाना है, आपको हम दोनों बता रहे हैं। वायुमंडल किसे कहते हैं, वायुमंडल के विभिन्न परतों का नाम लिखिए। तो ये क्वेश्चन तो हमारी दुनिया से है, ज्योग्राफी।
तो उत्तर लिखेंगे, पृथ्वी के चारों ओर हवा है जो कई सौ किलोमीटर की ऊंचाई तक फैली हुई है, इसे वायुमंडल कहते हैं। तो ये परिभाषा किताब से लिखा हुआ है, इसलिए सेम टू सेम लिखे हैं, ठीक है। तो परिभाषा को आप किसी भी तरीके से लिख सकते हैं, इस तरह से भी लिख सकते हैं कि पृथ्वी के चारों ओर फैले हुए हवा के विस्तृत आवरण को वायुमंडल कहते हैं। तो इस तरह से भी आप लिख सकते हैं, ठीक है, जो आपको आसान हो जाएगा उसी तरह से लिखिएगा। फिर पूछ रहा है वायुमंडल की विभिन्न परतों का नाम लिखिए। तो वायुमंडल की क्या है, पांच परतें हैं। पृथ्वी के नजदीक है क्षोभ मंडल, उसके बाद ऊपर बढ़ेंगे तो मिलेगा समताप मंडल, और ऊपर बढ़ते जाएंगे तो ये तीनों मंडल मिलेगा, मध्य मंडल, आयन मंडल और बहिर्मंडल। तो पृथ्वी के सबसे नज़दीक मंडल है क्षोभ मंडल और सबसे दूर है बहिर्मंडल। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो वीडियो को लाइक जरूर करें और अपने दोस्तों के बीच में शेयर जरूर करें। अभी तो स्कूल बंद हो गया, अगर आप अपने दोस्तों के बीच में शेयर कीजिएगा तो वो भी अच्छे से पढ़ाई कर सकते हैं। इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में एक लिंक दे देंगे, वहाँ से आप इन सारे मॉडल सेट को लिख सकते हैं। अगर आप और भी ऐसे मॉडल सेट चाहते हैं बाकी सब्जेक्ट्स के भी, तो आप कमेंट बॉक्स में लिखिए और सब्जेक्ट का नाम लिखिएगा तो मॉडल सेट आपके लिए बना देंगे।